Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। dumka से सीएम Hemant ने पेट्रोल सब्सिडी योजना की शुरुआत की। सीएम हेमंत सोरेन ने सीएम सपोर्ट योजना के तहत पेट्रोल सब्सिडी योजना का शुभारंभ किया और पांच लाभुकों को सांकेतिक तौर पर सब्सिडी का चेक प्रदान किया। बता दें, इस मौके पर उन्होंने कहा कि सरकार की दूसरी वर्षगांठ के अवसर पर जो वादा किया था कि गरीब एवं जरूरतमंद दो पहिया वाहन धारकों को महंगाई से राहत देने के लिए 26 जनवरी से पच्चीस रुपये प्रति लीटर की दर से पेट्रोल पर अनुदान दिया जाएगा। बता दें, राज्य में फसल उत्पादन एवं उत्पादकता को बढ़ाने एवं उन्नत कृषि औद्योगिक को प्रदर्शित करने के लिए राजकीय कृषि प्रक्षेत्रों की भूमिका में कृषक पाठशाला को शुरू करने एवं इसकी परिधि एवं अवस्थित ग्रामों को बिरसा ग्राम के रूप में विकसित करने के लिए इकसठ करोड़ रुपए की लागत से समेकित बिरसा ग्राम विकास योजना सह कृषक पाठशाला योजना की शुरुआत की गई। नक्सलियों ने गिरिडीह में फहराया काला झंडा, छोड़े पर्चे। गिरिडीह जिले में नक्सलियों का उत्पात थमने का नाम नहीं ले रहा है। बता दें, नक्सलियों ने डुमरी प्रखंड के अमरा पंचायत सचिवालय के सामने और बिशुनगढ़ क्षेत्र के राजकीय उत्क्रमित मध्य विद्यालय डमको में काला झंडा फहराकर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। बता दें, इस दौरान पर्चे भी छोड़े हैं। जानकारी मिलते ही पुलिस काला झंडा और पर्चे को जब्त कर लिया है। वहीं दूसरी ओर खरकी में एक मोबाइल टावर भी उड़ा दिया गया। मालूम हो कि एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रशांत बोस और उनकी पत्नी शीला की गिरफ्तारी के विरोध में नक्सली संगठन 21 से 26 जनवरी तक प्रतिरोध दिवस मना रहे हैं। वहीं कल 27 जनवरी को एक दिवसीय बिहार Jharkhand बंद की घोषणा भी की है। हजारीबाग में पुल से नीचे गिरी बारात से लौट रही कार, चार की मौत। हजारीबाग जिले के इचाक थाना क्षेत्र के राष्ट्रीय राजमार्ग 33 पर बोगा स्थित पेट्रोल पंप के आगे एक हुंडई कार आई ट्वेंटी हजारीबाग जाने के क्रम में पुल के नीचे गिर गई। बता दें, इस दुर्घटना में कार में बैठे तीन युवकों की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि एक युवक ने इलाज के क्रम में अस्पताल में दम तोड़ दिया। वहीं एक अन्य युवक की हालात गंभीर है, इसका इलाज चल रहा है। डॉक्टरों ने उसकी हालात बेहद गंभीर बताई है। गणतंत्र दिवस पर सीएम ने Jharkhand में चल रहे ऑनलाइन शिक्षा पर क्या कहा? गणतंत्र दिवस के अवसर पर dumka में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा कहा गया कि संथाल परगना प्रमंडल में 20 उत्कृष्ट विद्यालयों के निर्माण के लिए लगभग बहत्तर करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की गई।
इन विद्यालयों में सभी आवश्यक मूलभूत संरचनाओं के विकास के साथ साथ पर्याप्त शिक्षकों की व्यवस्था भी की जाएगी। उन्होंने महामारी की कठिन घड़ी में इस बेहतरीन उपलब्धि के लिए Jharkhand के शिक्षकों तथा विद्यार्थियों को बधाई भी दिया। उन्होंने कहा कि विगत दो वर्षों से कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रकोप के कारण हमें स्कूलों को बंद रखने हेतु बाध्य होना पड़ा है। महामारी में कमी होने की स्थिति में कक्षा छः से बारह के विद्यालय खोले गए थे, परंतु महामारी बढ़ने के कारण पुनः बंद किए गए। गणतंत्र दिवस के अवसर पर रामगढ़ में जेल अदालत। गणतंत्र दिवस के अवसर पर बुधवार को रामगढ़ जिला विधिक सेवा प्राधिकार के तत्वाधान में छत्तर मांडू स्थित व्यवहार न्यायालय रामगढ़ में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जेल अदालत का आयोजन किया गया। इसमें कुल सात केस में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान न्यायालय ने एक कैदी को जेल से रिहा किया है। बता दें, इस क्रम में मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी कुसुम कुमारी, सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकार मौजूद थे। बीजेपी सांसद संजय सेठ, मेयर आशा लकड़ा पर गिरफ्तारी की तलवार। सांसद संजय सेठ, मेयर आशा लकड़ा, भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष आरती कुजूर, प्रवक्ता प्रतुल नाथ सहदेव समेत कई अन्य भाजपा नेताओं पर गिरफ्तारी की तलवार एक बार फिर लटक गई है। बता दें, निचली अदालत ने संजय सेठ समेत अन्य 27 आरोपियों की अग्रिम जमानत याचिका सुनवाई पश्चात खारिज कर दी है। इन लोगों पर विधानसभा मार्च के दौरान प्रशासनिक कार्यों में बाधा पहुंचाने, हवलदार से हथियार छीनने का प्रयास करने समेत अन्य आरोप हैं। बता दें, मामले को लेकर सदर अंचलाधिकारी अमित भगत ने 8 सितंबर 2021 को धुरवा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। Jharkhand को विकसित राज्य बनाने की राह पर सरकार। राज्यपाल राज्यपाल रमेश बैस ने तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित समारोह में बतौर मुख्य अतिथि कहा कि राज्य सरकार ने अपने दो वर्षों के कार्यकाल में कई जन कल्याणकारी कार्य किए और कई कार्यक्रमों की शुरुआत भी की है। सभी क्षेत्र और वर्गों, खासकर गरीब, कमजोर, पिछड़ा, अल्पसंख्यक महिलाओं की जरूरत को ध्यान में रखकर सरकार जन कल्याणकारी कार्य कर रही है। इसी रणनीति के तहत आने वाले वर्षों में Jharkhand को विकसित राज्य की श्रेणी में पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है। इस दौरान राज्यपाल ने दोपहिया रखने वाले गरीब राशन कार्ड धारकों को प्रति माह अधिकतम 10 लीटर पर प्रति 25 रुपए पेट्रोल सब्सिडी के लिए सीएम सपोर्ट योजना की शुरुआत की सराहना की। Jharkhand के मॉडल स्कूलों में होगी 1335 शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand में शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। बता दें, Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार राज्य के नवासी मॉडल स्कूलों में संविदा के आधार पर 1335 शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। इसके लिए वित्त विभाग से भी स्वीकृति मिल गई है। फिलहाल राज्य सरकार मॉडल स्कूलों में अनुबंध के आधार पर ही शिक्षकों की नियुक्ति करेगा, जिसके लिए शिक्षकों को एक तय राशि दी जाएगी।
आरपीएन सिंह को बीजेपी में जाने से कांग्रेस खत्म नहीं हो जाएगी, जगरनाथ महतो। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को बोकारो परिसदन में मीडिया से बात करते हुए कहा कि आरपीएन सिंह के बीजेपी में जाने से कांग्रेस खत्म नहीं हो जाएगी। पार्टियों के ट्रेन की बोगियां चल पड़ी है, कुछ लोग चढ़ रहे हैं तो कुछ लोग उतर रहे हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि किसी पार्टी का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर विभिन्न राजनीतिक दलों में नेता का आना जाना लगा हुआ है, यह सब राजनीतिक में चलता रहता है। Jharkhand के सभी छात्रों को नहीं मिल रही ऑनलाइन क्लास की सुविधा, शिक्षा मंत्री। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि कोरोना के कारण बच्चों की पढ़ाई बाधित हुई है, उसे हम ठीक करने का काम करेंगे। आज भी सरकारी विद्यालय के बच्चे ऑनलाइन की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने कहा कि राज्य में 40 लाख छात्र सरकारी विद्यालय में पढ़ते हैं, जिनमें से सिर्फ 13 लाख छात्र ही ऑनलाइन शिक्षा ग्रहण कर पा रहे हैं। जो सरकारी आंकड़ा है उस आंकड़े पर भी हम गंभीरता से विश्वास नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा देने के लिए मुख्यमंत्री से छात्रों को टैब देने की मांग रखी है ताकि उनकी पढ़ाई ठीक से हो सके। बेरोजगार युवाओं के लिए नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी। राज्य सरकार द्वारा वर्षों से लंबित रहे रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया को गति प्रदान करने हेतु विभिन्न नियुक्ति नियमावलियों एवं परीक्षा संचालन नियमावलियों के गठन की कार्रवाई की गई। राज्य के युवाओं को सरकारी नौकरी में अधिक से अधिक अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से विभिन्न नियुक्ति संचालन नियमावली अंतर्गत अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के रूप में अभ्यर्थियों का मैट्रिक, इंटरमीडिएट Jharkhand राज्य से अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया गया। लॉकडाउन के दौरान Jharkhand के लोगों में बढ़ी नशा की लत। लॉकडाउन में मनोचिकित्सकों से ऑनलाइन सलाह लेने वालों मरीजों की संख्या करीब दो सौ छप्पन फीसदी बढ़ गई है। बता दें, टेलीमेडिसिन के माध्यम से सलाह लेने पर जोर रहा। इसकी जानकारी क्लिनिकल जर्नल को लैंसेट के माध्यम से कराए गए सर्वे में मिली है। लॉकडाउन के दौरान 2020 में मनोचिकित्सालयों में आने वाले मरीजों की संख्या काफ़ी कम हो गई थी। सबसे अधिक मरीजों की संख्या एडिक्शन की बढ़ी थी। बता दें, इसमें मोबाइल व टीवी एडिक्शन और नशे की लत भी शामिल है। मनोचिकित्सक से सलाह लेने वाले मरीजों में इक्यावन फीसदी में नशे की लत थी। वहीं घर में रहने के दौरान नशे की आदत पड़ गई थी। Jharkhand में कोरोना के 1490 नए केस मिले, एक्टिव केस 15,828। Jharkhand में कोरोना के 1490 नए केस मिले हैं, जो Ranchi से दो सौ उनचास, पूर्वी सिंहभूम दो सौ दो, बोकारो सड़सठ, हजारीबाग तेरह, धनबाद सैंतीस, रामगढ़ आठ, पश्चिमी सिंहभूम पैंसठ, कोडरमा इकतीस, पलामू पंद्रह, देवघर पैंतालीस, गुमला चौबीस, सिमडेगा तीन सौ तीन, गिरिडीह चौदह, खूंटी नौ, लातेहार ग्यारह, सरायकेला खरसावां नौ, चतरा इक्यावन, गढ़वा चौबीस, लोहरदगा ग्यारह, dumka एक सौ उनासी, गोड्डा चौंतीस, जामताड़ा नौ, साहिबगंज चौहत्तर और पाकुड़ से छः मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में इकतीस सौ तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, वहीं नौ मरीज की मौत हुई है। वहीं Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह हजार आठ सौ अट्ठाईस है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाएं, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.